गुद मॉर्निंग BAC part 2nd आज आपको thermodynamics first का last part बतारहे है thermok chemistry या उश्मा रसाइन वे रसाइनिक अभी क्रियाई जिसमें उश्मा मुक्त होती है exothermik या उश्मा शेपी अभी क्रियाई कहलाती है ततब वे अभी क्रियाई जिसमें उश्मा परिपाश्विक सराउंडिंग से अफ्चोशित होती है endothermik या उश्मा शोशी अभी क्रियाई कहलाती है अब इसमें परिभाशा आए हैं पहला है heat of reaction या अभी क्रिया उश्मा आप किसे कहते हैं रसाइम निक समीकनर द्वारा बताए गए अभी कारकों के मोलों की संख्या के पूर्टा अभी क्रित होने पर पूर्ण उश्मा में परिवत्तन को अभी क्रिया उश्मा या heat of reaction कहते हैं उधारन है H2 प्लस I2 2HI तो इसमें डेल्टा H का मान होता है प्लस 52.96 किलो जूर्स पर मोल है एक hydrogen molecule और iodine molecule की अभी क्रिया से जब 2HI molecule बनते हैं तो इतनी उश्मा ये अभी क्रिया अफ्शोशित करती है इसलिए इसको हम कहते हैं endothermic reaction इसी के साथ दूसरा reaction है combustion किसी भी पदात को oxygen में जलाने पर उर्जा हमेशा मुट होती है और इन्हें हम कहते हैं combustion reactions तो carbon plus O2 इसने बनाया 2CO carbon monoxide इसमें delta H is equal to minus 223.47 किलो जूल अता इतनी उर्जा बाहार निकलती है यदि यही अभी किरिया है हम 298.15 Kelvin ताप और एक वायू मंडल ये दाप पर करें तो इसको हम कहते हैं मानक अभी किरिया उश्मा मानक अभी किरिया उश्मा कहलाती है तो C plus O2 से यदि हम पूरी oxygen देते हैं तो carbon dioxide बनती है और इसमें delta H होता है मानस 395.39 किलो जूल पर मूल तो ये दो तरीके की है एक्जो थर्मिक, एंडो थर्मिक, heat of reaction अब next है ताप का प्रभाव और ये important है किर्चौफ के समी करां ये प्रक्रम जो A से B में स्थिर दाप पर हो रहा है अत्ता delta H बराबर होगा HB, B की उर्जा heat of reaction मानस HA दाप इस्थिर रखते हुए ताप के संदर्व में अफकलित करने पर तो delta H, delta T at constant pressure is equal to DHB, DT at constant pressure minus DHA बटा DT at constant pressure ये है समी करां एक हम जानते हैं DH बटा DT at constant pressure को हम कहते हैं CP तो DHB divided by delta T, P is equal to होता है CP B, बता B की उर्जादा दा देता और DHA बता DT at constant pressure ये होता है परिवाशा के अनुसार CP, A, A की उर्जादाप पर उर्जादा दा दा देता अता delta H बता delta T, P is equal to किसके होगा इसकी जगे हम रखेंगे CP, ब्राकेट में B, माइनस CP, माइनस A तो delta H divided by delta T at constant pressure is equal to delta CP delta CP इस्थिर्दाप पर उत्पादों तता विकारकों की उश्मा धारिताओं का अंतर है ये है समी करां किर्चॉफ समी करां कहलाता है इसी प्रिकार यदि हम स्थिर्दाइतन पर होने वाली अभी करियाओं के लिए delta H के स्थान पर हम delta E आंतरे कूजा परिवतन का पद यूज करते हैं तता CP के स्थान पर CV को हम प्रतिस्थापित करते हैं तो ये समी करां हो जाती है delta E बटा delta T as constant volume is equal to delta CV ये किच आफ समी करां का दूसरा रूप है अब इसकी नेक्स परिभाशा है heat of combustion या देहन उश्मा आपको बताया है कोई भी पधात काल्मन हो या कोई भी पधात को यदि हम oxygen की उपस्तिती में देहन करते हैं तो उसको हम कहते हैं देहन उश्मा यदि एक मोल किसी भी पधात को ठीक है 298 केलविन और एक वायू मंडल ये दाप पर है ना पूरता अभी करेत करते हैं तो उत्पन हुई उश्मा को हम कहते हैं मानक देहन उश्मा या दो उधानद दी हैं C प्लस O2 का जिसमें की delta H है मानस 395.39 किलो जूस पर मोल और दूसरा दिया है आपको C2S6 इथेन का combustion जिसमें की जो heat of reaction है या जो उश्मा बहान निकलती है वो होती है मानस 1559.87 किलो जूस पर मोल अब नेक्स्ट है संभवन उश्मा heat of formation इसकी क्या परिवाशा है अव्यवी तत्वों की सहायता से एक मोल पदाद बनाने पर पून उश्मा में हुए परिवर्तन को उस पदाद की संभवन उश्मा कहते हैं 298.15 कलोई टेंपरेचर और एक वायू मनल ये दाप पर मानक संभवन उश्मा कहते हैं तो H2 प्लस हाफ O2 से हमने अगर एक मॉलक्यूल H2O या वन मोल उफ वाटर बनाया तो जो उश्मा परिवर्तन होता है उसे हम कहते हैं संभवन उश्मा हीट और फॉर्मेशन का आरत है किसी भी पदाद का बनाना एक मोल बनाना तो ये डेल्टा H0 is equal to minus 285.83 किलो जूल इसी प्रकार C plus 2H2 से CH4 का बनाना तो उसको हम कहेंगे संभवन उश्मा नेक्स डेफिनेशन है उदासीनी करन की उश्मा हीट और नूटरलाइजेशन हीट और नूटरलाइजेशन होता है प्रबल अमल के एक ग्राम तुल्यांकी भार को चार प्रबल चार के एक ग्राम तुल्यांकी भार से पूर उदासीन करने पर पूर उश्मा में जो परिवर्तन होता है उसे हम कहते हैं उदासीनी करन की उश्मा उदारर SCL 1N SCL 1N NUH ये बनता है NACL plus water और इसमें जो डेल्टा है चोता है वो होता है 13.7 किलो कैलोरी पर मूल इसको हम कहते हैं कुदासीनी करन की उश्मा अब लास्ट बता रहे है उश्मा रसाइन के नियम इसमें एक ही नियम बहुत इंपोर्टन है जो नुमेरिकल्स में काम आता है वो हैस का इस्तिर उश्मा संकलनियम हैस जो ओफ कॉंस्टेंट हीट समेशन तो इसका अर्थ है यदि कोई भी रसाइनिक अभी करिया एक पद में हो या एक से अधिक पदों में हो पर कुल उश्मा परिवर्तन हमेशा समान होता है जैसे कि डेल्टा ह is equal to डेल्टा ह one प्लस डेल्टा ह two प्लस ह डेल्टा ह three उधानन दिया हुआ है कार्बन को अगर हम पूरा अधिक oxygen मिल जाती है पूदी oxygen मिल जाती हो कार्बन डाय उक्साइट में अभी करित होता है तो डेल्टा ह का मान होता है माइनस 393.57 किलो जूल परन्तु यदि हम इसको दो पदों में संपन कराते हैं C प्लस हाफ 2 कार्बन मोनो अक्साइट का बनना तो डेल्टा H का मान होता है 110.53 किलो जूल और फिर कार्बन मोनो अक्साइट को हम थोड़ी और ऑक्सीजन देखे इसको कार्बन डायोकसाइट में परिवर्थित करते हैं तो डेल्टा H का मान होता है मानस 282.98 किलो जूल अता पूरा इन दोनों का योग करें पद 1 और पद 2 का तो C प्लस O2 इस इकल टो CO2 और डेल्टा H जो होता है वो होता है मानस 393.51 किलो जूल तो हैस के नियम के अनुसार रसाइनिक अभी करिया एक पद में संपनों तब भी हीट ओफ रेक्शन समान होती है और यदि एक से अधिक पदों में भी संपन होती है तो उनका कुल योग जो होता है वो जो पूर्ण अभी करिया के समानी होता है इसको हम कहते है इसका नियम थैंक यू